Dear students of class 10, today we will read poem number 4, How to Tell Wild Animals. ये जो poem है, इसके author है, Caroline Wells. It is a humorous poem, it tells us how we can tell different wild animals if we come upon them suddenly. ये जो poem है, ये एक हसी मजाक वाली poem है, और हमें बताती है, कि किस प्रकार से different types के wild animals को differentiate करना है, और अगर वो हमें अचानक से कहीं पे मिल जाती है, ओके, now I am starting the poem. If ever you should go by chance to jungles in the east, east यानि के eastern country in India, and if there should do you advance, a lass and tawny beast, if he roars at you as you are dying, you will know it is the Asian lion. The east, eastern country is stony, brown is yellow, dying, यानि कि तुम मर रहे हो. जो poet वो कहता है, अगर तुम कभी eastern के किनी जंगल भी जाओ, और या तुम्हें कभी अचानक से महा से जाना पड़े, और तुम्हें वहाँ पर एक बड़ा सा क्या मिल जाए? beast, tony, यानि कि yellowies और brownies, beast मिल जाए? और वो तुम्हारे उपर बहुत जोर से जपतेगा, और या फिर तुम्हें देखरों दहाडेगा, और तुम्हें लगे कि तुम मर रहे हो, और तुम एकदम से समझ जाना, कि ये कौन है, asiatic lion है? ओके, तो ये कौन होगा, asiatic lion, now in second paragraph, और if sometime when roaming ground, roaming यानि कि wandering, a noble wild-based greets you, noble, यानि कि जो देखने हो, बहुत सुन्दर लगे, greets, meet करे तुमसे, with black strips, stripes क्यों होती है, धारिया, black धारिया उसकी body पर हो, yellow ground, उसकी yellow body पर black धारिया हो, just notice, if it's you, तो notice कर लेना, कि ये तुम्हें खाएगा, this simple rule may help you learn, और ये simple सा जो rule हो तुमारी help कर देगा, the Bengal tiger to discern, discern क्यों होता है, identify, जब तुम कभी Eastern किसी countries के जंगल में जाओ, और देखने में तुम्हें बहुती सुन्दर सा एक animal मिले, जिससे कभी भी तुमारा सामना हो, और उसकी black black धारिया हो, किस पर उसकी yellow body पर, तो तुम ये बात ध्यान देना, कि अगर ये तुम्हें खाता है, ये नहीं खाता, और अगर तुम्हें खा जाता है, तो ये बिल्कुल समझ जाना, कि कोन है एक Bengal टाइगर है, इस जानवर की पहचान करने का सबसे साधारन सा मेथ़ड है, इन स्टेंजर 3, इस स्ट्रोलिंग फॉर ता बेस्ट यू व्यू वोज हाइड, हाइड यानि कि क्या होती है, अनिमल स्किन, विज स्पोर्ट इस पैपर, पैपर्ड कवर्ड, अस सून अस ये बात अन यू, यू विल नू इट इस अ लेपर्ड, ट्विल्डू यू नू गुट तू रोर, फिद पैन, ही विल ओनली लेप अन लेप अगें, स्ट्रोलिंग, वागिंग, जब तुम किसी इस्टर्ण कंट्रीज में, तहलते हुए, जा रहे हो, और वहाँ पर तुम्हें, एक बीस्ट, यानि कि एनिमल दिखाई दे, वूज हाइड, हाइड यानि कि एनिमल स्किन, उसकी जो स्किन है, वो स्पोर्ट से कवर्ड हो, एस सुन एज, एस ही हैस लेप टोन यू, और तुम देखोगे, कि तुम्हारे तरफ उच्छल कर आएगा, यू विल नो, तो तुम समझ जाना, कि एक कोन एक लैप पड, यानि कि तेन दुआ है, तुम्हारे जब तुम दर्द में चिलाओगे, तो इस पर इसका कोई भी इफेक्ट नहीं होगा, क्योंकि ये तुम्हारे उपर बार बार उचल कर आता रहेगा, और जब तुम पीड़ा में चिला रहे होंगे, तो इस बार बार आपके उपर क्या करेगा, बार बार उचलेगा, स्टेंजर नमबर फॉर, इफ वेन यू आर वाकिंग राउंड यूर यार्ड, यू मीट अ क्रिएचर देर, हुँ हुग्स क्या होता है, फूट सिस आर्म स्टाइटली राउंड यू, क्यार्ड अजैंटली लविंग टच, कहीं बार जब तुम अपने यार्ड में, जैसे कि कोई बगीचे में, आप वहां पर वाकिंग कर रहे हो, और तुम्हें वहां पर अचानक से एक जानवर मिल जाए, और जो तुम्हारी बहुत टाइटली तुम्हें हग कर लेगा, तो तुम समझ जाना कि ये क्या है एक बियर है, और यदि आप अगर वो आपको बार बार हग करे, अगर तुम्हें कोई डाउट लगता है, और वो तुम्हें मारने से पहले तुम्हें हग करेगा टाइटली तुम्हें समझ जाना कि ये कोन एक बियर है, तुम्हें में पढ़ जाना, क्या होता है कि a novice can get confused एक जो नया नया सीखा हुआ सिकार करने वाला जो आदमी है अगर उसे अपना भोजन लेने के लिए जानवरों की पहचान करने में थोड़ी puzzling फील हो नॉन प्लस हो तो लेकिन जो एक crocodile है यू always may मुझे crocodile होता है और एक जो हाइना होती है उनकी पहचान करना थोड़ा मुश्किल नहीं है जो एक crocodile है वो हमेशा अपनी आखों में tears रखेगा और जबकि एक जो हाइना है वो smile करते ही तुमारे पास आएगी जो real में जो गिर्गिट होता है चैमेलियन होता है वो बिलकुल छिपकली के जैसा दिखाई देता है ना तो उसके कोई कान होते हैं और ना है उसका कोई single punk होता है जिससे कि वो उड़ सके अगर तुम कभी पेड़ पर जाओ और तुम ही वहाँ पर कुछ भी दिखाई ना दे तो तुम समझ जाना कि वहाँ पर एक चैमेलियन ही होगा कि चैमेलियन जो होता है वो according to color अपना color change कर लेता है तो यानि कि अब तुम समझ जाना कि तुम्हें वाइल्ड अनिमल्स को कैसे इंट्रोड्यूस करना है